मित्रों, आज का वीडियो बहुत ही खास वीडियो है। आज आप इस वीडियो को अपने स्वास्थे के लिए पूरा जरूर देखें। और यदि आपके यह वीडियो पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। मित्रों, एक बार आचार्य गुरू भ्रमन करते हुए एक गाव से निकल रहे थे, तब वह विश्राम के लिए उस गाव में रुख जाते हैं। उन्हें रुका हुआ देखकर उस गाव के कई लोग उनके पास प्रवचन सुनने के लिए पहुँचते हैं। उस गाव के लोगों की एक बहुत ही बड़ी समस्या थी कि वह लोग बहुत ही ज्यादा बीमार पड़ते थे। खास कर मित्रों कुछ ऐसे लोग थे जो घुटनों के दर्द से परेशान रहा करते थे इसलिए लोगों ने उन गुरु से आग्रह किया कि वह कोई उन्हें ऐसा तरीका बताएं जिससे उनका स्वास्थ्य सही हो सके और वह कभी भी बीमार न रहे। तब मित्रों, इसके बाद आचार्य गुरु उन सभी लोगों को संबोधित करते हुए कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में करोडों लोग हर दिन अनेक बीमारियों और जोडों के दर्द से जूजते रहते हैं। मा, प्रकृती में पाई जाने वाली हर एक चीज हमारे स्वास्थ्य के लिए वर्दान होती है। जिस तरह से एक मा अपने बच्चे का अच्छी तरीके से खयाल रखती है। उसी तरह यह मा प्रकृती भी हमारा अच्छे से खयाल रखती है। मित्रो आचार्य गुरु कहते हैं कि आज मैं आपको एक ऐसी औशधी के बारे में बताऊंगा जो माँ प्रकृती से हमें प्राप्त होती है और वह आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाभधायक है देखिए हम सभी इन चीजों की तलाश में रहते हैं कि हमें कोई ऐसी औशधी मिल जाए ऐसी कोई दवा मिल जाए जिसे खाकर हम जीवन भर स्वस्थ रह सके हमें कोई बीमारी न हो और वह हमारे स्टैमिना को बढ़ाएं हमारी ताकत को बढ़ाएं और हमें हर बीमारी से दूर रखें इसके अलावा वह चीज ज्यादा महंगी नहीं होनी चाहिए और हम उसे आसानी से खरीद पाए भक्तों आज एक ऐसे ही अनमोल आयूरवेदिक औशधी के बारे मैं आपको इस प्रसंग के माध्यम से बताऊंगा जिसका सेवन करके आप दोस्तों अपने अनेक बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हैं और वह आयूरवेदिक औशधी है मेथी दोस्तों मेथी के पानी के बहुत ही ज्यादा लाभ दायक फायदे हैं इन्हें जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे इसके लिए आपको इस प्रसंग को अंत तक अवश्य देखना है दोस्तों, आज की इस प्रसंग मैं आपको सुबह खाली पेट मेथी का पानी पीने के फायदे तो बताऊंगा ही बताऊंगा और उसके साथ में इसको खाने का सही तरीका भी आपको बताऊंगा क्योंकि जब तक आपको किसी चीज को खाने का सही तरीका पताना हो तब तक आपको उसका पूरा फायदा नहीं मिल सकता है मित्रों मेथी में कई गुण पाये जाते हैं इसमें विटामिन A, K, C, Folic Acid, Jink, Potassium, Calcium और आयरन जैसे महत्वपूर्ण विटामिन्स और Mineralds होते हैं और इसमें Anti-Onexidents भी पाये जाते हैं जो शरीर को Free Radicals से बचाते हैं और अनुकूलन करते हैं और मेथी में फाइबर की मात्रा भी अच्छी होती है जो पाचन को सुधारती है और आहारी की संतुलन बनाए रखने में मदद करती है और यह Anti-Inflamatory गुणों से भरपूर होती है जो स्वास्थे के लिए फायदे मंद होते हैं और मेथी का सेवन खाने की सुरक्षा में मदद करता है और मधुमेह के प्रबंधन में भी सहायक होता है फिर आचार्य गुरु कहते हैं कि मैं सबसे पहले आपको मेथी का पानी सुबह भूखे पेट पीने से कौन सी बीमारियों से हम जीवन भर दूर रह सकते हैं और उसके बाद मित्रों आपको हम बताएंगे कि आपको मेथी का पानी कैसे सेवन करना है जिससे आपको बहुत ही ज्यादा लाब हो सके मेथी यह कहीं बीमारियों की कुदरती दवा है अगर आप सुबह खाली पेट एक मेथी का पानी पीते हैं तो इससे आपके शरीर में कहीं आश्चर्य जनक फाइदे होंगे और मित्रों मेथी में ऐसे पोशक तत्व होते हैं जो शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचा सकते हैं मित्रो मेथी का पानी पीने का पहला फाइदा है इससे आपका पाचन तंत्र मजबूत रहता है जब आप मेथी का पानी पीने खाली पेट सुबह सुबह पिते हैं तो इससे सुबह आपका पेट खुल कर साफ होता है और जिनको कब्ज की समस्या रहती है वह बिलकुल खत्म भ वशोशित करता है और आपके पूरे शरीर में भेजती है मित्रों जिससे आपके पूरे शरीर की सेहत में सुधार होता है यह पाचन तंत्र में से बैक्टीरिया को बाहर निकालते हैं जिससे आपको food poisoning होने का खत्रा नहीं रहता है और ना ही उल्टी होती है अगर आपके आपके शरीर में inflammation यानि अंदर की सूजन को कम करता है फिर दोस्तों आचार्य गुरू उनसे कहते हैं कि inflammation क्या होती है और यह हमारे शरीर को कैसे नुकसान पहुँचाती है पहले इसके बारे में समझो inflammation का अर्थ है शरीर में सूजन और शरीर में सूजन पैदा होती है जब शरीर पर कोई जखम होता है कोई चोट लग जाती है ऐसे में आपने देखा होगा कि जब आपको कभी लगती है तो उस जगह पर सूजन पैदा हो जाती है ऐसी सूजन ठीक होने पर अपने आप ही ठीक हो जाती है और इस सूजन से शरीर को कोई भी नुकसान नहीं होता है ल और लंबे समय तक शरीर में रहने वाली यह सूजन हमारे लिए नुकसान दायक होती है लेकिन मित्रों आप लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं वह सिर्फ डॉक्टर ही बता सकते हैं यह सूजन कहीं कारणों से हो सकती है जैसे बीडी सिगरेट पीने से, मोटापे की वजह से शराब पीने से तनाव के कारण शरीर में किसी अंदरूनी चोट लगने से, पाचन में खराबी होने से मित्रों लंबे समय तक प्रदूशन में रहने से अगर आपके शरीर में सूजन लंबे समय तक रहती है तो यह आपके शरीर की हेल्दी कोशिकाओं को नुकसान पहुचाना शुरू कर देती है, इससे आपके अंदरूनी अंगों को भी नुकसान होना शुरू हो जाता है, जिससे शरीर में बहुत सारी बीमारियां होती हैं। जैसे की दोस्तों, Cancer Heart Attack, Arthritis, Diabetes, Asthma, Sugar, BP. अगर आप रोज मेथी का पानी पीने से आपको इन सभी बीमारियों से दूर रखता है क्योंकि इसमें ऐसे Antion Accident होते हैं, जो शरीर की सूजन को कम करते हैं, इसके अलावा मेथी का पानी आपके वजन को भी कम करता है। अगर दोस्तों, आप मोटापे के शिकार हो, तो निमित सुबह खाली पेट मेथी का पानी पीना शुरू कर दो, आपका मोटापा धीरे-धीरे कम हो जाएगा। मित्रों मेथी शरीर में शुगर को बढ़ने से रोकते हैं, और आपके शरीर में एक्स्ट्रा पेट को नहीं बढ़ने देते हैं, जिससे आपको वजन कम करने में सहायता मिलती है। और मेथी का पानी डायबिटीज को बिल्कुल खत्म कर देते हैं। अगर आप डायबिटीज के शिकार हो तो आप नियमित आधा कप मेथी का पानी पी लीजिए, आपको डायबिटीज से चुटकारा मिल जाएगा। और मेथी का पानी पीने से खून में शुगर का लेवल कम होता है और कार्बो हाइड्रेट को ग्लू कोज में बदलने से रोकते हैं। इसके अलावा यह दिल की बीमारी से भी हमें बचाता है। मेथी कॉलेस्ट्रॉल को कम करते हैं, बलड प्रेशर को कम करते हैं और हार्ट रेट को भी कम करते हैं, जिससे दोस्तों दिल से संबंधित कोई भी बीमारी नहीं होती है। और मित्रों, आप हार्ट अटैक के खतरे से बच जाते हैं, इसके साथ ही मेथी आपकी आँखों की रोशनी के लिए भी बहुत उपयोगी है। फिर आचार्य गुरू, उन सभी शिश्यों को बताते हुए कहते हैं कि शिश्यों, मेथी का पानी हमारे शरीर के अंदर से अमलता को खत्म करती है। और मित्रों, यह रक्त शोधक होती है, हमारे रक्त को साफ करती है। जितनी भी हमारी त्वचा से संबंधित परिशानिया होती है, हार्ट अटैक से संबंधित परिशानिया होती है, मूत्र से संबंधित जो परिशानिया होती है, उन सब को मेथी का पानी पूरी तरह से खत्म कर देती है, क्योंकि यह सब परिशानिया हमारे शरीर में खून के खराब होने के कारण होती है और दोस्तों, आपको बता दे कि मेथी खून को पूरी तरह साफ करती है मित्रों, इसके अलावा मेथी के बहुत सारे फायदे हैं यदि मेथी का पानी को आप शहद के साथ मिला कर पीते हैं तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जो है वह ठीक हो जाती है। जैसी भी खांसी हो तुरंत आपको छुटकारा मिल जाएगा वह भी हमेशा के लिए। इसके साथ ही यदि आपके शरीर में गैस बनती है तो मेथी का पानी बहुत ही फाइदेमंद है। यदि किसी का बहुत तेज पेट दर्द करता है और वह ठीक नहीं हो रहा है तो मेथी के अंदर एकाग्र पाई यानि की फूलों का मोर होता है। अगर दोस्तों उसका यदि इस्तेमाल किया जाए तो कैसा भी पेट दर्द हो वह ठीक हो जाएगा मेथी का पानी मधु मेह रोगियों के ग्लुकोज स्तर को नियंतरन रखने के लिए भी अत्यधिक लाभकारी है। यदि किसी का खाना ठीक से पचता नहीं है तो इसके पत्तों का चूर्ण बनाकर पानी के साथ ले जिससे यह आपके भोजन को जल्दी पचाता है। या फिर जोडों में दर्द है तो इसमें यह काफी लाभकारी होता है। यदि आपका कॉलेस्ट्रॉल बढ़ गया है और आप हृदय रोग से ग्रस्त हैं तो मेथी का पानी का सेवन आपके लिए राम बान साबित हो सकता है। मित्रों आपको बता दें कि मेथी का सेवन रक्त प्रवाह को बहतर रखता है। इससे पाचन शक्ती भी मजबूत होती है। इसलिए दोस्तों यदि आपको इस तरह की समस्याएं हैं तो आप मेथी का पानी का इस्तेमाल सुबह खाली पेट अवश्य करें। इसके साथ ही जो ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं उनके लिए तो यह बहुत ही बढ़िया है। उन लोगों को तो इसे जरूर से जरूर पीन करता है तो उसके लिए यह बहुत ही लाभधायक है। मित्रों यह पेट को अंदर से साफ करता है और आपके पाचन तंत्र को अच्छा लगता है। मित्रों मेथी में एंटियो नेक्सिडेंट गुण ओएक्सिडेटिव तनाव को कम करने और पुरानी बीमारियों को रोकने में मदद करते हैं और मेथी में विटामिन A, B, C और E का अच्छा स्रोथ है जो समग्र स्वास्थे के लिए आवश्यक पोशक तत्व प्रदान करता है। और मेथी आयरन से भरपूर होता है। इसके 100 ग्राम में लगभग 6.1 मिली ग्राम आयरन होता है। मित्रों मेथी में पाए जाने वाले यौगिकों में संभावित कैंसर विरोधी गुण पाए पाए जाते हैं जो कैंसर की संभावना को हमेशा के लिए रोग देते हैं और मेथी में रोगानु रोधी गुण पाए गए हैं जो विभिन बैक्टीरिया और कवक के विकास को रोगते हैं। दोस् भरने की गतिविधी दिखा सकते हैं मेथी से प्राप्त आवश्यक तेल का उपयोग क्रीम और अन्य फॉर्मूलेशन में किया जा सकता है जो धूप से सुरक्षा, त्वचा को चमकदार बनाने और रूखी त्वचा को मॉईस्चराइज करने के लिए प्रभावी हो सकता है मेथी का तेल त्वचा की समस्याओं जैसे फोड़े, फूंसी, फूंसी, खुजली, दाद, एथलीट, फुट आदि से निपटने में भी सहायक होता है दोस्तों, इसकी पत्तिया न केवल खाने में एक अलग स्वाद और खुश्बू जोड देती हैं, बलकि आपकी सेहत को भी बहुत सारे फायदे देती हैं इसके औशधिय गुणों के कारण अब मेथी को अलग-अलग तरह से भी प्रयोग किया जाने लगा है जिनमें सबसे ज्यादा इस्तेमाल बालों और डिटॉक्स वाटर के रूप में किया जा रहा है पर क्या आप जानती हैं कि मेथी के पानी से आपको कई लाब मिल सकते हैं दोस्तों, मेथी का पानी सेवन आपके संपूर्ण स्वास्थे के लिए फायदे मंद है और इसका सेवन डायबिटीज को कंट्रोल करने स्किन में नेचुरल ग्लो लाता है और बालों की ग्रोथ में भी मददगार साबित होता है बहतर लाब के लिए आप इसे सुबह खाली पेट ले सकती हैं दोस्तों, मिथी एंटियोन एक्सिडेंट से भरा होता है यह शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाने और बीमारी से उबारने में मदद करता है इसमें मौझूद एंटियोन एक्सिडेंट ओक्सिडेटिव स्ट्रेस को कम करने और बीमारी पहुँचाने वाले बैक्टीरिया से एल डी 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 अचने में मदद करते हैं इसका सेवन हर व्यक्ति को प्रतिदिन करना जरूरी है दोस्तों सुभह खाली पेट साथ से आठ मैथी के दाने को चबाने के बाद एक ग्लास पानी पी लेना चाहिए और दोस्तों मेथी में पोशन तत्व अच्छी मात्रा में मौजूद रहते हैं इसमें मौजूद विटामिन ए आँखों के रोशनी बरहाने में मदद करता है जिससे दूर तक देखने की क्षमता भी बरट जाती है मेथी उम्र के साथ होने वाले आँखों की कमजोरी से भी बचाता है यदि आपको आँख की रोशनी कम हो रही है तो आपको खाना खाने के बाद मेथी के पानी का सेवन करना चाहिए और आप इसे सुबह खाली पेट शहद के साथ भी ले सकती हैं और दोस्तों मेथी में मौजूद कार्मिनेटिव गुण गैस और सूजन जैसे कारकों को नियंतरित करने में मददगार साबित हो सकते हैं इससे मौर्निंग सिक्नेस की समस्या में भी आराम मिलता है यदि आपको मितली आती है तो खाली पेट इसे चबाने से आपको राहत मिल सकती है सुबह इसका सेवन मौर्निंग सिक्नेस और मितली को दूर करने में कारगर है साथ ही साथ दोस्तों मेथी में मौजूद घटक एंटी ओबेसिटी और लिपिड कम करने वाले प्रभाव मोटापे से लड़िनने में मदद करते हैं सिर्फ इतना ही नहीं ये कॉलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल रखते हैं मित्रों ये तरीका वजन को कंट्रोल करने में हेल्प कर सकता है सुबह खाली पेट पांच से छे मेथी के दाने चबाने के बाद हलका गर्म पानी पीना बहुत ही फायदे मंद होगा फिर दोस्तों आचार्य गुरु चौथा और शधिये फायदा बताते हैं कि यदि मित्रों आपके दान्तों में सिर में या फिर जोडों में दर्द है तो इसमें यह काफी लाभकारी होता है यदि आपका कॉलेस्ट्रॉल बढ़ गया है और आप हृदय रोग से ग्रस्त हैं तो मेथी का पानी का सेवन आपके लिए रामबान साबित हो सकता है मित्रों आपको बता दे कि मेथी का पानी रक्त प्रवाह को बहतर रखता है इससे पाचन शक्ती भी मजबूत होती है इसीलिए दोस्तों यदि आपको इस तरह की समस्याएं हैं तो आप मेथी का पानी का इस्तेमाल सुबह खाली पेट करे भारतिय वेदों में मेथी का नाम सर्वर रोग निगरानी रखा गया है जिसका अर्थ होता है सभी बीमारियों को रोकने वाला और मित्रों मेथी हमारे स्वास्थ्य से जुड़ी हर परेशानी के लिए बहुत लाभधायक है लेकिन खासकर हमें यह तीन फायदे पहुचाता है सबसे पहला फायदा है यह हमारे दांतों के लिए बहुत ही अच्छा है और यदि हम मेथी के पानी का सेवन करते हैं तो उससे मुठ का कैंसर कभी नहीं होता है और यह दांतों की सड़न रोकने में भी मददगार है मेथी की पत्तियां चबाने से मुह की सफाई होती है जिससे मसूडों में होने वाले संक्रमन और दांतों की सडन खत्म होती है और यह एसिडिटी सीने में जलन और पाचन की समस्या को खत्म करते हैं और मेथी का फाइदा है कि हमें तवचा से संबंधित कोई भी समस्या नहीं होती है क्योंकि दोस्तों मेथी में एंटी बैक्टीरियल गोण शरीर से हानिकारक टॉक्सिंस को बाहर निकालते हैं यह बलड को शुध करते हैं और आपकी तवचा को प्राकृतिक रूप से साफ कर बनती है क्योंकि मेथी में मौझूद एंटी बैक्टीरियल एंटी फंगल और एंटी वाइरल प्रॉपर्टी संक्रमन फैलाने वाले बैक्टीरिया से लड़ते हैं। दोस्तों मेथी में एंटी उंक्सिडेंट्स, फाइबर और बहुत सारे एंटी इंफलेमेटरी गुन भ बलकि यह आपके शरीर की सूजन को भी कम करता है, जो कि जॉइंट पेन के लिए एक बहुत बड़ा कारण होता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें पाए जाने वाले मिनिरल्स जैसे मैगनीशियम और फासफोरस और मैगनीज वगेरा ये आपकी हड्डियों और कार्टिलेज को मजबूती भी देते हैं। मित्रों, यह मिनिरल्स आपकी बोनस को हेल्दी रखते हैं और उन्हें मजबूत भी बनाते हैं जो कि जॉइंट पेन को रोकने के लिए बेहद जरूरी है। मित्रों, जब यह पानी के अंदर उबलने लग जाए तो इसे आप आग से उतार लीजिये और ढखकर लगभग 5-6 घंटे के लिए आप इसी तरह से छोड़ दीजिये। दोस्तों, लगभग 6 घंटे के बाद इस पानी को छान लीजिये और बस आपका मेथी वाले वाटर है, मेथी का पानी है, वो तैयार है। इस पानी को आप रोजाना दिन में एक टाइम पीजिये। और यह एक टाइम पीना आपके जोड़ों के दर्द और आपकी हड़ियों के लिए बहुत ही ज्यादा बढ़िया होगा। और साथ साथ आपकी सेहत के लिए भी बहुत फाइदे मंद होगा। वैसे दोस्तों, हो सकता है कि आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा आपको। इसके अलावा अगर आप किसी भी तरह के क्रॉनिकल से पीडित हैं या बहुत लंबे समय से कोई दवाई ले रहे हैं तो आपको पहले अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा जरूर कर लेना चाहिए कि क्या आप इससे मेथी के पानी को ले सकते हैं या नहीं। साथ ही अगर आप प्रेगनेंट हैं या फिर ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है तो ऐसे में भी आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार पूछ लेना चाहिए कि क्या यह आप ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। मित्रों, सुभह खाली पेट मेथी का पानी पीने से हर उम्र के लोगों को फायदा मिलता है और डायबिटीज, किड्नी स्टोन और लिवर से जुद्धी समस्याओं में मेथी का पानी रामबान माना जाता है। आयुरवेद में इसका इस्तिमाल कई गंभीर बीमारियों के इलाज में औशधी के रूप में किया जाता है। और दोस्तों, मेथी के पानी में घुलनशील डायटरी फाइबर की मात्रा होती है और फाइबर पेट के लिए बहुत फायदे मंद होता है। मेथी में मौजूद गुण अपच, कब्ज, ब्लोटिंग जैसी परेशानियों को दूर करने में बहुत फायदे मंद होते हैं। खाली पेट, एक गिलास मेथी का पानी नियमित रूप से पीने वाले लोगों को पेट और पाचन तंत्र से जुद्धी बीमारियों का खत्रा कभी नहीं होता है। और मित्रों, शुगर के मरीजों के लिए मेथी का पानी किसी औशद्धी से कम नहीं होता है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से वजन कंट्रोल में रहता है और ब्लड शुगर के स्तर को कम करने में फायदा मिलता है.